हलो दोस्तों सुकत एक बार फिर से आप सभी का मेरे यूटूब चैनल पर और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं जो है काफी ज़्यादा अमाउंट जो है विड्रो करने वाला हूँ जी हां दोस्तों आपने जो है वीडियो के थमनेल पर देखे लिया हूँगा कि कितना अ अमाउंट है यह कैसे बढ़ने वाला है तो दोस्तों भीन सारी चीजे बताने वाला हूँ कि कैसे इ jeunes में एतना फास्ट मेंथर्ड नहीं बताय ओगा कि इतने पेसे इतना जल्दी किसी ने विड्रो किये को तो दोस्तों अभी हमारे व्रेक्गज़ेट की स्क्रीन पर आ यहाँ पर बहुत सारी method show होती है लेकिन मैं आपको जो है काफी अच्छी method बताने वाला हूँ जिससे कि बहुत जल्दी जो है आप विड्रो करने वाले हैं हाला कि अगर आपको इस method के बारे में और detail में जानना है तो यह जो link आ रहा है उपर वीडियो का इस पर जाकर देखि तो cryptocurrency के अंदर जो यह tether on tron आ रहा है मैं इस पर click कर देता हूँ इस पर click करते हैं मैं आपर confirm कर देता हूँ confirm करने के बाद यहां पर amount आ रही है minimum amount इसके अंदर बहुत कम आती है यहां दोस्तों cryptocurrency में बहुत कम amount आती है तो मैं जो है अभी यहां पर इसको हटा कर यहां जो है मैं सबसे पहले 30,000 की request डालने वाला हूँ तो इसके अंदर मुझे मिल रहे है 333 USDT और यहां पर जो है मैं cryptocurrency currency wallet address डाल देता हूँ cryptocurrency wallet address क्या होता है तो आप जो है मेरे पहले वाली वीडियो में चाके देखिए आपको सब कुछ मालूम चल जाएगा Binance से मैंने कैसे cryptocurrency wallet address लेना है तो मैंने यहां पर पेस्ट कर देता हूँ तो मैंने यहां पर पेस्ट कर दिया है और अभी मैं यहां से confirm क करते ही यह जो है मुझसे authenticator code पूच रहा है तो यह जो है मैं भी यहां पर डाल देता हूँ यह जो है मैंने भी यहां पर डाल दिया है और confirm कर देता हूँ हमारी जो USDT की जो deposit था वो complete हो चुका है और यहां पर हमें पूरी 333.29 USDT मिल गए यानि कि जितनी हमने वहां पर mount डाली थी उतनी हमें यहां पर मिल गई है अभी मैं back चलता हूँ फिर मैं आता हूँ यहां पर funding में funding में आके P2P में यहां दोस्तों यह जो पूरा mount है यह मै bank में transfer करने वाला हूँ जी हां दोस्तों पूरा mount bank में transfer करने वाना हूँ लेकिन मैं यहां पर एक बार इस USDT को funding जो wallet है उसके अंदर transfer कर लेता हूँ यहां पर sport wallet के अंदर है तो यहां पर sport से funding कर लेते हैं उसके बाद हम bitcoin को हटा कर यहां पर पूरी USDT कर लेते हैं और यहां पर maximum पूरी निकालना चाहते हैं जितनी आप चाहो उतनी आप यहां पर डाल सकते हो और confirm transfer पे क्लिक करते हैं transfer confirm हो चुका है funding पे चलते हैं P2P पे चलते हैं sell पे चलते हैं और sell पे चलने के बाद अभी आप देखते हो हमें एक USDT की कीमत 33.46 मिलने वाली है तो अभी यहां प आपर withdraw कर रहा हूं लेकिन मेरे को जो fiat amount मिल रहा है 30,000 रुपे की हमने USDT वाहां से withdraw की थी और यहां पर हमें उसके मिल रहे 31,132 रुपे जी हां दोस्तों 30,000 की जगे हमें यहां पर 1132 रुपे ज्यादा मिल रहे हैं और आप सोचिए कि 2,000 रुपे कितना पैसा हमें ज्या कर देता हूं तो friends अभी आप यहां पर देख सेते हों कि हमारा जो पूरा amount था 31,128 यहां दोस्तों मैंने आपको बता है था 31,128 से उपर कुछ amount था लेकिन वो जो seller है वो ही payment release नहीं कर रहा था तो मैंने उसको उठा के दूसरे seller से release करवाया है तो यहां पर 31,128 रुपे हम हमारे पास बच चुके हैं अब 1,94,938 रुपे लगबग 2,00, रुपे भी हमारे पास बचे हुए हैं तो अभी हम इनको भी withdraw कर लेते हैं तो इसके लिए मैं जो यहां पर withdraw count में वापस अलता हूं यहां पर चलने के बाद हम वापस अपने उसी टीथर उन ट्रोन पे चलते हैं तो यहां पर टीथर उन ट्रोन पे आ गए हैं यहां से confirm करता हूं confirm करने के बाद यहां पर पूरे 1,94,000 रुपे की अमांट यहां पर डाल देता हूं तो फ्रेंड्स अभी आप देख सेते हों कि मैंने यहां पर पूरे 1,04,000 रुपे की अमांट यहां पर डाल दी है तो इसको यहां पर cryptocurrency wallet address डाल देता हूं cryptocurrency wallet address भी यहां पर डाल दिया है पर जो authenticate code था वो भी यहां पर डाल दिया है तो अभी यहां पर 413 USDT मिलने वाली है confirm पर क्लिक कर देता हूं request successfully create हो चुकी है तो अभी यहां मैं सीधा आपको Binance में लिके चलता हूं तो फ्रेंड्स अभी आप देखते हों कि हमारी जो USDT का deposit था वो complete हो चुका है यानि कि पूरे यहां पर आप देख सकते हो 2413 USDT हमारी यहां चुकी है तो अभी जो है मैं वापस sport पे चलता हूं transfer पे चलता हूं transfer पे चलने के बाद यहां पर funding में जाके bitcoin की जगे हम यहां पर USDT लगा देते हैं USDT लगा के maximum लगा के confirm transfer कर देते हैं यानि कि यह हमारी funding wallet में आ चुका है और अब हम यहां पर P2P पे चलते हैं P2P पे चलने के बाद sell पे चलते हैं sell पे चलने के बाद अभी आप देखते हों यहां पर यह जो आदमी है यहां पर कुछ कम amount के अंदर ही money transfer कर रहे हैं 2,1,128 रुपे मैंने कितने किये थे बाइनस से 1,94,000 रुपे और यहां पर मुझे मिल रहे हैं 2,1,128 यानि कि पूरा 7,000 का profit इस पे मिल रहा है और 1,000 रुपे से ज़्यादा का profit उस पे मिल गया तो लग बग मुझे यहां पर लग बग 8,000 रुपे का profit जो amount थी उस पे मिल रहा है तो अभी जो है मैं याँ पर मेरी UPI ID मैंने देख लिए बिलकुल सही है तो अभी जो है मैं याँ पर sale USDT पे click कर देता हूँ अभी जो है मैं आपको एक बार उपर से slide down करके बता देता हूँ तो अभी हमारा जो बैंक है उसके अंदर आ चुके है यानि कि पूरे 2,118 रुपे हमारे बैंक में आ चुके है और पहले वाले भी आप देख सेते हो 31,128 रुपे भी हमारे बैंक में आ चुके हैं तो दोस् से उपर क्लिक करके और जो पेमेंट है वो कनफर्म कर देता हूँ तो अभी जो है मैंने पूरा पेमेंट सक्सेसफुली जो है 1xbet से मेरे बैंक अकाउंट में निकाल लिया है बाइनेंस के थूरू अभी आप देख सेते हो कि हमारे जो 1xbet का अकाउंट था उसके अंदर भी और आदे गंटे के अंदर पूरे पैसे जो है हमने विड्रो कर दी है ना तो 1 रुपया मैंने यहां पर जब मैंने निकाला तब टेक्स दिया और ना ही जब मैंने बाइनस से निकाला तब टेक्स दिया टेक्स तो नहीं दिया लेकिन मुझे उससे ज़्यादा पैसे एड़ के और मिल गए हैं यानि कि मैंने लगबग 2,4,000 रुपए जो है विट्रो किये 2,32,000 रुपए ऐसे कुछ जो है मुझे उसे मिले है यानि कि लगबग मुझे 8,000 का प्रोफिट और हो चुका है यानि कि मेरी विनिंग तो थी 2,4,000 रुपए और उसके मुझे मिले हैं दो लाग 32,000 रुपे यान की दोस्तों कितना शांदार जो है यह चीज है फ्रेंट्स आपको जो है यह सारी अमाउंट जो है आपको Tether on Tron से ही विड्रो करनी है हाला कि आप किसी और मेथट से भी निकाल सकते हो लेकिन जो P2P के अंदर अवेलेबल है जी हाँ दोस्तों आपको Binance भी जागे देखना है कि कौन सी मेथट जो है वहाँ पर अवेलेबल है जिसे कि हम जो है निकाल सकते हैं जैसे Bitcoin, Ethereum, Cardano, Tron, Shiba Inu ऐसा कोईन भी है जिनसे कि आप विड्रो कर सकते हो लेकिन मैंने जो अभी Tether on Tron से ही जो है वहाँ पर विड्रो किया है तो मैं आपको वही रिकमेंट करूंगा और उसी के बारे में मैंने जो है वीडियोस बनाई है और उसी के बारे में मैंने आपको बताया है तो उसी कोई रिकमेंट कीजिए और उसे से जो है आप विड्रो कीजिए और फ्रेंड्स अगर आपको यकिन नहीं होता है तो आप भी जो है अपनी अमाउंट एक बार जो ह इस तीर्थरों ट्रों से जैसा मैंने बताया है वैसे आप जो है विड्रो करके देखिए आपको पूरा अमाउंट मिंटों के अंदर मिल जाएगा दोस्तों यहां पर लिखावा आता है सेविन डेस का मेक्जिमम टाइम लेकिन वैसा कुछ नहीं है सीधा आप जो है बाइनें method find किया है हाला कि पहले जो है मैं UPI fast और इन सब से करता था हाला कि उनसे भी पूरा payment हो जाता था बिना tax लेकिन उसके अंदर यह फाइदा नहीं था कि मुझे amount और ज्यादा मिलती है इसके अंदर मुझे देखा आपने कि मुझे कितना ज्यादा amount मिला है हाला कि अगर आप म कुछ ज्यादा समझ में आएगा और दोस्तों अगर आपको जानना है कि इतना money मेंने कैसे जो है कमाया है क्या कुछ किया है तो आप जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे क्योंगी यहां पर जो है मैं आपको मेरी पूरी updates देता रहता हूँ जो मैं इसकी predictions होती है व subscribe भी कर लीजिए